नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। गुरुवार पहला नवरात्रा, माता रानी को चढ़ा दें यह एक चीज, सौ प्रतिशत मिलेगा नौकरी व्यवसाय में उन्नति, शत्रु विरोधी होंगे कदमों में। माँ शैलपुत्री इनकी पूजा पहले दिन की जाती है, क्योंकि जो पहला नवरात्रा होता है माँ शैलपुत्री को समर्पित होता है, जो सौभाग्य का प्रतीक भी है और वह नौ दुर्गाओं में प्रथम दुर्गा हैं। उनका यह नाम पर्वतराज हिमालय के यहाँ जन्म लेने के कारण हुआ था। और नवरात्रि के पहले दिन योग अपनी शक्ति मूलाधार में स्थित करके, जो योगी होते हैं वो अपने पूरी शक्तियों को मूलाधार में स्थित करके योग साधना करते हैं। तो नवरात्रि में जो भी यानी कि जो पहला दिन होता है ये माता शैलपुत्री को समर्पित होता है और इस दिन इनकी पूरे विधि विधान से पूजा की जाए तो हमारी सारी मनोकामनाएँ अतिशीघ्र पूरी हो जाती है। उनकी पूजा कैसे करें माता शैलपुत्री की, और माँ शैलपुत्री की पूजा करके आप कौन से ग्रह को मजबूत कर सकते हैं, क्योंकि हर दिन का हर एक ग्रह से योग होता है, तो सभी कष्टों को दूर करती हैं माता। माँ शैलपुत्री की अगर विधि विधान से पूजा करें, मन से पूजा करें, उनके मंत्रों का जाप करें, जैसे कि ओम दुम दुर्गाय नमः, इस मंत्र का जाप करें तो माता शैलपुत्री बहुत ही शीघ्र आपकी मनोकामना पूरी करती हैं और शत्रु विरोधी गतिविधियों से भी आपकी सुरक्षा करती हैं, क्योंकि माता शैलपुत्री बहुत ही शांत, सौम्य और प्रभावशाली हैं। इनका अगर विधि विधान से पूजा की जाए तो जीवन के सभी परेशानियां दूर हो जाती है। माँ शैलपुत्री के माथे पर अर्धचंद्र स्थापित है और माँ के दाहिने हाथ में त्रिशूल और बाएं हाथ में कमल है। उनकी सवारी नंदी है और देवी सती ने पर्वत राज हिमालय के घर पुनर्जन्म लिया था और वह फिर शैलपुत्री कहलाई। ऐसा माना जाता है कि माँ शैलपुत्री की पूजा करने से चंद्र दोष से मुक्ति मिलती है, साथ ही चंद्रमा भी मजबूत होता है। तो नवरात्रि के पहले दिन माँ शैलपुत्री की पूजा में सभी तीर्थ स्था-, स्थानों, नदियों का आह्वान किया जाता है। आप पहले यानी कि और पहले से लेकर आखिरी दिन तक, यानी पहले नवरात्रि से लेकर आखिरी नवरात्रि तक नवरात्रि में पूजा में कपूर जरूर इस्तेमाल कीजिएगा, क्योंकि तभी आपको माँ का विशेष फल मिलेगा और आशीर्वाद मिलेगा। तो माँ शैलपुत्री को क्या भोग लगाएं और उनको कैसे मनाएं और क्या एक चीज चढ़ा दें कि आपकी मनोकामना ही पूरी हो जाए और सौ प्रतिशत आपको नौकरी, बिजनेस, व्यापार में उन्नति मिले। तो माँ शैलपुत्री को कौन सी एक ऐसी चीज जो पसंद है जो आपको चढ़ा देना है, अर्पित कर देना है, क्योंकि माँ शैलपुत्री को घी का भोग बहुत ही प्रिय है, वो भी गाय का घी। गाय का, गाय के घी का भोग जरूर लगाइएगा, क्योंकि गाय के घी का लगाने का विधान है। गाय का घी का भोग लगाएंगे तो माँ शैलपुत्री आप के ऊपर अति प्रसन्न रहेंगे और भोग लगाने के बाद पूरे परिवार के साथ खाइएगा, प्रसाद ग्रहण करिएगा, स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा और शत्रु विरोधी भी कदमों पर होंगे और सौ प्रतिशत आपको रिजल्ट भी अच्छा मिलेगा और अच्छा भी रहेगा। लेकिन माँ को सबसे ज़्यादा पसंद क्या है? लाल पुष्प, लाल गुड़हल का पुष्प ले लें। लाल गुड़हल का जो पुष्प होता है माँ को सबसे ज़्यादा पसंद है शैलपुत्री, ये माँ शैलपुत्री को। तो आप लाल जैसे कि फल ले लीजिए, उन्हें अर्पित करिए, लाल पुष्प ले लीजिए, लाल वस्त्र चुनरी। आप क्या करें कि एक लाल चुनरी ले लें, उसमें आप लाल फल और लाल पुष्प ले लें और साथ ही आप क्या करें कि लौंग और एक पान का पत्ता ले लें, उसमें आप यानी कि कपड़े में बांध के लपेट के और फिर आप माँ को चढ़ा दें, माँ को अर्पित कर दें, माँ शैलपुत्री को। फिर आप देखेंगे कि कैसे चमत्कार होता है आपके जीवन में। और जैसे अगर आपको लाल वाला सेब भी मिल जाए, चूंकि लाल फल कोई भी हो, सेब वगैरह जो भी लाल फल हो, आप वो अर्पित कर दीजिए। माता शीघ्र प्रसन्न रहेंगे आपके ऊपर, जीवन के हर कष्ट आपके मिटा देंगे। लेकिन विशेष प्रयोग इस दिन किए जाते हैं। एक छोटा सा प्रयोग जो जीवन के हर कष्ट को, कष्ट से आपको बचाएगा, सुरक्षित बनाए रखेगा। देखिए, अगर आप चाहते हैं कि आपकी कोई विशेष मनोकामनाएं हैं तो पूर्ण हो जाए, कोई भी मनोकामनाएं हैं, कैसी भी चीज़ें हो, तो सबसे पहले एक दीपक जरूर जलाइएगा माता रानी के सामने, क्योंकि दीपक जला के आप अगर चाहें तो अखंड दीपक भी जला सकते हैं। नवरात्रि के दिनों में आप व्रत रखें, माता शैलपुत्री की व्रत जरूर आप रखें, और उन्हें अगर व्रत नहीं रख सकते तो सात्विक भोजन ग्रहण करें। आप इस दिन मांसाहारी, मांस मदिरा का सेवन बिल्कुल भी ना करें, किसी की चुगली बुराई बिल्कुल भी ना करें। और आप ब्रह्म मुहूर्त में सूर्योदय से पहले उठें और फिर माता के मंत्रों का जाप करें और फिर क्या करें कि माँ शैलपुत्री की पूजा पूरे विधि विधान से करें और उन्हें आप यानी कि अपनी मनोकामना जरूर उनके सामने बोल दें। शिक्षा, बिजनेस, व्यापार, वैवाहिक जीवन किसी भी प्रकार की हो, चाहे आपके वैवाहिक जीवन में किसी प्रकार का कष्ट हो, दिक्कत हो, या फिर शत्रु विरोधी गतिविधियों से अगर आप परेशान हैं तो आप सभी चीज़ों से शांति के लिए, मुक्ति के लिए आप माँ शैलपुत्री को क्या करेंगे, एक लौंग ले लें और एक पान का पत्ता ले लें। पान के पत्ते में लौंग एक अंदर डाल लें और ऊपर से आप लपेट के बीरा बना के और ऊपर से एक लौंग डाल दें और इस पान के पत्ते को आप चुपचाप माँ शैलपुत्री के चरणों के पास अर्पित कर दें, आप उन्हें चढ़ा दें। फिर देखिए कैसे माता आपके ऊपर प्रसन्न होती हैं और आपके जीवन में सौ प्रतिशत आपको सफलता मिलेगी, उन्नति मिलेगी, जीवन के सारे कष्ट ही दूर हो जाएंगे। माता को वैसे बहुत सारी चीज़ें प्रयोग किए जाते हैं, लेकिन पान के पत्ता आप वैसे भी अर्पित कर सकते हैं। अगर आपके पास से अगर बीरा नहीं बना सकते तो एक पान का पत्ता जरूर अर्पित करें। पूजा पाठ में पान का पत्ता काफ़ी शुभ माना जाता है और लौंग जो हर किसी काम में आते तो लौंग भी अर्पित कर दें। तो माँ को एक लौंग और एक पान का पत्ता आप चढ़ा दें और एक इलायची भी उसमें डाल दें। एक सुपारी ले लें। आप क्या करें, एक छोटा सा प्रयोग बताते हैं आपको जो आपके जीवन के हर कष्ट को मिटा देगा। माँ शैलपुत्री के सामने एक दीपक जलाकर बैठ जाइए और फिर क्या करें, दाहिने हाथ में आप एक सुपारी ले लें, एक दो लौंग ले लें और आप एक इलायची ले लें, एक पान का पत्ता ले लें। आप इसी पान के पत्ते को चाहे तो मोड़ लें और ऊपर से लौंग भी आप डाल सकते हैं। फिर क्या करें, दाहिने हाथ में लेके और फिर आप क्या करें, ओम दुर्गे देव्यो नमो नमः, ओम दुर्गे देव्यो नमो नमः, इस मंत्र का जाप करते हुए माँ के आप माँ के ऊपर चढ़ा दें इस पान के, यानी कि जो बीरा आपने बना दिया, इसको आप चढ़ा दें, माँ के चरणों के पास चढ़ा दें। फिर देखिए जीवन के सारे कष्ट ही दूर हो जा, हो जाते हैं। अगर बहुत ज़्यादा धन की परेशानी है तो इस पान के बीरे को बाद में शाम के समय अपनी अलमारी में या कीमती सामान पे भी रख सकते हैं, तो धन का आगमन निरंतर बना रहेगा। धन के जो स्रोत होंगे आपके घर से खाली नहीं होंगे, आपके जीवन में धन का स्थान हमेशा भरा रहेगा और जीवन के सारे कष्टों से भी आपको मुक्ति मिलती रहेगी। चूंकि गुरुवार का दिन भी है और नवरात्रा का पहला दिन माता शैलपुत्री का दिन है, इसलिए इस दिन विशेष शुभ संयोग भी बन रहे हैं। इसलिए माता शैलपुत्री की पूजा विधि विधान से करें गुरुवार के दिन। और माता शैलपुत्री का जो दिन यानी कि काफी विशेष दिन कहलाता है, इसलिए इस दिन माता को आप लाल पुष्प, लाल फल अर्पित करें और फिर क्या करें, ग्रहण यानी कि प्रसाद के रूप में भी आप पूरे घर परिवार में बांट सकते हैं। बाद में प्रसाद ग्रहण करेंगे तो माता का आशीर्वाद ही आपके ऊपर मिलेगा। नौकरी, बिजनेस, व्यापार, हर तरह की उन्नति के लिए आप जरूर अपनी मनोकामना बोले। सत्य विरोधी गतिविधियों से शांति होने के लिए, उनको शांत करने के लिए आप जरूर इस दिन लौंग और इलायची अर्पित करें। साथ ही साथ आप पूरे घर में क्या करें, एक उपाय छोटा सा और करें, आप कपूर जला लें, कपूर के साथ साथ एक दीपक भी जला लें और फिर या चाहें तो आप यानी कि एक दीपक ही जला लें अगर कपूर नहीं है, और अगर कपूर है तो कपूर भी जला सकते हैं। और उसमें आप दो लौंग उसके पास वहीं पर रख के पूरे घर में दिखाएं और बाद में फिर क्या करें कि माँ को ये लौंग अर्पित कर दें और अर्पित करने के बाद दीपक वहीं पर रख दें और इस लौंग को बाद में अपने यानी कि कीमती सामान जहाँ रखते हैं, जहाँ खजाना रखते हैं वहाँ पर रख दें, तो धन की बरकत बनी रहेगी। तो दोस्तों गुरुवार का पहला नवरात्र का दिन, इसलिए इस दिन आप माँ शैलपुत्री को ये चीज़ें जरूर चढ़ाएं और पूरे विधि विधान से पूजा आराधना करें। खासकर तो चुनरी जरूर चढ़ाएं, लौंग चढ़ाएं, इलायची और सुपारी, लाल पुष्प, फल, ये सारी चीज़ें चढ़ा दें अपनी मन की मनोकामना बोलते हुए, तो अतिशीघ्र आपकी मनोकामना पूरी होगी। तो दोस्तों कमेंट में जय माँ शैलपुत्री अवश्य लिखें, साथ ही वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जय माँ लक्ष्मी।